मैं आपको सीधे यहाँ पर तस्वीरें दिखा रहा हूँ कि किस तरह से संतों की मंडली यहाँ पर पहुंची है राम के नाम के नारे लगाते हुए। और आप देख सकते हैं कि सामने यहाँ पर कितने राम भक्त पहुंचे हैं नारे लगाते हुए, उनसे भी हम लोग बातचीत करेंगे। आप लोग कहाँ से आए हैं? कहाँ से आए हैं? एक मिनट के लिए, कहाँ से आए? जी जी, कहाँ से आए?
राशन ऋषि आश्रम रानोपाली।
अच्छा जी, तो रेलवे स्टेशन की तरफ जा रहे हैं आप लोग?
हाँ
महाराज महाराज इधर लीजिए।
बोले। हाँ नहीं नहीं, रेलवे स्टेशन के पास ही माननीय यशस्वी मुख्यमंत्री जी का स्वागत के लिए और यशस्वी प्रधानमंत्री जी का जो अयोध्या में आगमन हो रहा है, जो अयोध्या के बारे में जिनका मौलिक चिंतन था कि भौतिक जगत में भी विकास हो और आध्यात्म जगत में, तो आज अयोध्या के जितने भी गणमान्य संत महंत श्री महंत मंडलेश्वर आचार्य जगत गुरु सभी लोग भक्तों के साथ एवं संस्कृत विद्या का अध्ययन करने वाले छात्रों के साथ, साधु संतों के साथ आज यशस्वी प्रधानमंत्री जी को हम लोग भव्य स्वागत करेंगे।
जी जी, बताएं। आज एक ऐतिहासिक मौका तो है ही, लेकिन आने वाले दिनों में भी बहुत बड़ी चीज़ें होने वाली हैं। आप लोगों ने कभी कल्पना की थी कि एक दिन ऐसा भी आएगा कि आप लोग जिसका सपना सैकड़ों सालों से देख रहे थे लोग, वो पूरा हो पाएगा?
नहीं, सनातन संस्कृति कल्पनाओं पर नहीं चलती है, ये अध्यात्म की संस्कृति है। और हमारे महापुरुषों ने जो संघर्ष किया था, मुझे पता था कि आने वाली जो संस्कृति है वह जो भगवान मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम की जो भव्य और दिव्य मंदिर कभी ना कभी बनेगा। और भगवान ने निमित्त बनाकर यशस्वी प्रधानमंत्री जी, यशस्वी मुख्यमंत्री जी को निमित्त बनाकर अपने दिव्य स्वरूप में बाईस जनवरी को विराजमान होंगे। और हमारे जो भारतीय परंपराओं को मानने वाले, हमारी आध्यात्मिक परंपराओं को मानने वाले, हमारे संस्कृति को मानने वाले जो महापुरुषों ने संघर्ष किया, उस संघर्ष का आज फल है कि ऐसे दो महापुरुष, हम इनको महापुरुष ही कहेंगे, जिन्होंने हमारी भारतीय आध्यात्म जगत को जो।
बिल्कुल बिल्कुल, आप देख सकते हैं कि इतने बड़ी संख्या में यहाँ पर लोग प्रधानमंत्री मोदी के स्वागत के लिए, आप देख सकते हैं छोटी उम्र के भी बच्चे यहाँ पर मौजूद हैं। जिस वक्त मैं अयोध्या के टेढ़ी बाजार चौराहे पर मौजूद हूँ, हमारे साथ तमाम लोग भी मौजूद हैं, लेकिन उससे पहले हम आपको तस्वीरें दिखाते हैं इस जगह की। आप देख सकते हैं कि सुरक्षा के तो चाक चौबंद इंतजाम, दो लेयर की बैरिकेडिंग जो है वो सड़क के किनारे की गई है, क्योंकि इसके दूसरी तरफ ही लोग खड़े हो सकते हैं। और अगर हम दूसरी तरफ की बात करें तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर यूपी पुलिस के जवान की तैनाती आपको दिखाई देगी। उसके अलावा भी सुरक्षाकर्मियों की तमाम तैनाती है और तमाम वाहन भी हैं जो कि लगातार मुआयना करते हुए आप देख सकते हैं कि एक कैवलकेड भी यहां से गुजरता हुआ आपको अभी दिखाई देगा। हालांकि एक ड्रिल हो सकती है, लेकिन सामने जिस सड़क की तरफ ये कैवलकेड आपको जाती हुई दिखाई दे रही है उस तरफ ही रेलवे स्टेशन है, जहां कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी रेलवे स्टेशन का उद्घाटन करने जाएंगे, जो उसका रेनोवेशन हुआ है। और इसी चौराहे से गुजरेंगे तो तमाम लोग यहां पर अभी से नौ बजे के बाद ही जुटना शुरू हो गए हैं, क्योंकि वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का स्वागत करना चाहते हैं, उनकी झलक पाना चाहते हैं। बड़ा मौका अयोध्या के लिए है। अब हम लोगों से जुड़ते हैं, सीधे उनसे बातचीत करते हैं।
कैसा मौका है, क्या इस तरह का दृश्य कभी अयोध्या में पहले हुआ? इस तरह का जो विकास कार्य देख रहे हैं, कैसे इसको देखते हैं आप लोग?
ओम सर्वमंगल मांगल्ये शिवे सर्वार्थ साधिके शरण्ये त्र्यंबके गौरी नारायणी नमस्तुते। आज अयोध्या परम धाम में देश के यशस्वी माननीय प्रधानमंत्री जी जो हमारे भारत के राजा अयोध्या में आ रहे हैं, जिस प्रकार से राम जन्मभूमि की लड़ाई पाँच सौ वर्षों के बाद ऐसे प्रधानमंत्री हुए जिन्होंने आज़ादी दिलाया, आज राम जन्मभूमि भव्य और नभ बन बन करके तैयार हो चुका है। ऐसे माननीय प्रधानमंत्री जी का स्वागत के लिए पूरा तीर्थ पुरोहित समाज, पूरा परम पूज्य साधु संत, अयोध्या की जनता इस प्रकार से उत्सव में उनके स्वागत सम्मान के लिए, फूलों की वर्षा के लिए, दीप माला आरती उतारने के लिए अयोध्या की जनता उत्सुक है कि जैसे मानव परमात्मा का आगमन होता हो, श्री राम जी का आगमन होता हो, जिस प्रकार से राम जी को आज़ादी दिलाया, राम जी टेंट में रहते थे और हम लोग अपने स्थानों पर रहते थे।
और भी लोग हमसे जुड़े हैं, उनसे भी बातचीत करते हैं। आप लोगों के लिए कितना बड़ा अवसर है, आप लोग क्या प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से ही मिलने के लिए यहाँ पे हैं मौजूद?
जी।
बिल्कुल बिल्कुल, तो आप देख सकते हैं जी। आज तो निश्चित रूप से क्योंकि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का आगमन हो रहा है तो एक प्रोटोकॉल सुरक्षा जो होती है पीएम के लिए वो तो है, लेकिन उसके बावजूद उसके अलावा जो इंतजाम है वो हम आपको यहाँ पर दिखा देते हैं। इस वक्त हम टेढ़ी बाजार चौराहे पर मौजूद हैं। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर अब रस्सियों से बांधना शुरू कर दिया गया है, क्योंकि नौ बजे के बाद का वक्त जैसे ही शुरू हुआ यहाँ पर लोग भी जुटने शुरू हो गए हैं। देखिए दो लेयर की बैरिकेडिंग तो ये जो मेन रोड है जिसको रामपथ कहते हैं उस पर की ही गई है, उसके दोनों तरफ अब लोग जुटने शुरू हो गए हैं और उसको लेकर यहाँ पर कड़े इंतजाम, लगातार अधिकारी इसी जगह पर पहुंच रहे हैं, इसी जगह पर निरीक्षण कर रहे हैं, क्योंकि इसी चौराहे से रेलवे स्टेशन की तरफ ये रास्ता जाता है और यहां से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का जो कैवलकेड है वो गुजरेगा। इसके बाबत आप यहां पर तैनाती देख सकते हैं कि कितनी ज्यादा सुरक्षा बलों की तैनाती चारों तरफ से की गई है। उसका कारण क्या है? क्योंकि यहाँ पर लोगों का आना जाना लगातार जारी रहता है, बहुत ही व्यस्त चौराहा है, उसके अलावा रिहायशी इलाका भी दूसरी तरफ है, लोग अपने घरों से देख सके प्रधानमंत्री मोदी को, इसके इंतजाम किए गए हैं, लेकिन लोग सड़कों पर ना आए उसके लिए भी इंतजाम यहाँ पर लगातार किए जा रहे हैं। अब आप देख सकते हैं कि धीरे धीरे यहाँ पर एक्टिविटी बढ़ने लगी है। इस सड़क को भी अब पैदल आने जाने वालों के लिए खोला गया था, लेकिन इसको बंद कर दिया गया है। इसके दूसरी तरफ आने की किसी को भी इजाजत नहीं होगी। तो इस तरह के इंतजाम यहाँ पर देखे जा सकते हैं। अयोध्या नगरी को आज बड़ी सौगात मिलने वाली है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी यहाँ पहुंचेंगे और तमाम तैयारियों का जायजा लेने के साथ साथ बड़ी सौगात भी अयोध्या को देने वाले हैं। हमारे साथ कुछ कलाकार हैं, उनसे बातचीत करते हैं। कहाँ से आप लोग आ रहे हैं?
अयोध्या से।
अयोध्या से ही हैं।
जी।
क्या करतब आप लोग दिखाने वाले हैं?
फरुआही डांस, फरुआही डांस।
आ? फगवारी डांस, किस तरह का ये डांस होता है जरा उसके बारे में बताएंगे?
जी।
सर लाठी डांस करते हैं हम लोग। और सर सर बोलिए।
सर फरवाई लोक नृत्य होता है अपना अयोध्या का पारंपरिक लोक नृत्य है ये।
और देख सकते हैं तमाम कलाकार जी। हाँ हाँ, कितने लोगों की मंडली है आप लोगों की?
जी सर। सर चौबीस लोग की हैं।
तो इस कार्यक्रम के लिए विशेष रूप से आप लोग को आमंत्रित किया गया है।
हाँ जी सर, सांस्कृतिक विभाग उत्तर प्रदेश।
अच्छा, तो कितने देर का आपका कर्तव्य होगा जहां पर आप लोग करेंगे और किस जगह पर आप लोग परफॉर्म करने वाले हैं?
जी। एक घंटे का सर, मेन गेट पे, रेलवे स्टेशन।
मेन गेट पर ही परफॉर्म। जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आएंगे तो आप लोग उनका स्वागत करेंगे इस तरीके से।
जी सर। जी सर, लाठी से।
जी जी सर। और इस टीम के जो लीडर हैं वो भी हमारे साथ हैं, क्या बताना चाहेंगे
सबसे पहले तो आपके चैनल के माध्यम से सभी को जय सिया राम, बोल सियापति, बोल सियापति रामचंद्र की। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। आज हम लोगों का बड़ा सौभाग्य का दिन है कि आज हमारे जनपद में देश के नहीं बल्कि पूरे विश्व के लोकप्रिय नेता माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी आ रहे हैं। उनके सम्मान में, उनके स्वागत सम्मान में हम लोग यह कार्यक्रम लेके आ रहे हैं।
कार्यक्रम के बारे में? थोड़ा बताइए, किस तरह का कार्यक्रम है ये,
ये कार्यक्रम <clears throat> basically जब भगवान श्री राम अयोध्या वनगमन से वापस आते हैं तो हम लोग उनके स्वागत सम्मान में ये लोकनृत्य करते हैं और गांव से ये परंपरा चल के आई है। आज माननीय नरेंद्र मोदी जी के चरणों में हम लोग सेवा समर्पित करने चल रहे हैं और <clears throat> बहुत कुछ ना कह के बस सेवा भाव है। आज हम लोग हम लोग जैसे कहा जाता है कि अतिथि देवो भव, तो आज हमारे देव माननीय नरेंद्र मोदी जी आ, आ, हैं, मैं उनकी सेवा।
कितनी पुरान पुरानी परंपरा है ये फगवारी डांस की?
ये बहुत आ, आ, बहुत पुरानी परंपरा है, ये सदियों से चली आ रही है, लेकिन अब इसका कलेवर चेंज हो चुका है। अब ये पूरे देश में पूरे प्रफुल्लित मन से हमारे ये लोक नर्तक डांस कर रहे हैं। इसी के साथ बोलिए सियापति रामचंद्र।
बिल्कुल, तो आप देख सकते हैं कि जितने भी लोक नृत्य थे, प्राचीन काल के नृत्य थे, उनको भी रिवाइव करने की एक कोशिश यहाँ पे देखी जा रही है। पूरे के पूरी संस्कृति का एक समागम इस कार्यक्रम के दौरान दिख रहा है। तो तमाम आप कलाकार देख सकते हैं कि पारंपरिक वेशभूषा में अब मुख्य द्वार की ओर जा रहे हैं, जहां पर इनका परफॉर्मेंस होगा। जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का आगमन होगा जन्मभूमि स्थल पर तो उनके स्वागत में ये नृत्य किया जाएगा। इनका कहना है कि जब राम वनवास से लौटे थे वापस, तब भी इस तरह का नृत्य करके उनका स्वागत किया गया था और इसी तरह के स्वागत की तैयारी आज अयोध्या में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के लिए भी की जा रही है। बिल्कुल, इस वक्त मैं मुख्य परिक्रमा मार्ग पर ही मौजूद हूं और आपको मैं तस्वीरें यहां पर दिखाना चाहूंगा। चूंकि सुबह सुबह का वक्त है तो तैयारियां भी अंतिम चरण में है, लगभग पूरी हो चुकी है तैयारियां, लेकिन आप जहां भी आपकी नजर जाएगी आप देखेंगे कि राममय हो चुकी है अयोध्या। जगह जगह आपको झंडे पटाखे दिखाई देंगे। उसके अलावा आप देख सकते हैं कि दोनों तरफ से किस तरीके से सजाया गया है, बैरिकेडिंग भी सुरक्षा के लिहाज से की गई है और जगह जगह इस तरह के पॉइंट्स बनाए गए हैं, इस तरह के पॉइंट्स बनाए गए जहां से फूलों की वर्षा हो गई। और ये देख सकते हैं कि टोकरी में भर के ये फूल जो है वो यहाँ पे रखे गए हैं। जब प्रधानमंत्री मोदी इस रास्ते से गुजरेंगे तो उनके ऊपर फूल बरसाया जाएगा इस तरीके से यहाँ पे। और इस तरह की एक भव्य स्वागत की तैयारी, क्योंकि अयोध्या के लिए एक बड़ी सौगात लेकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी खुद यहाँ पर पहुंच रहे हैं, तो लोगों में खासा उत्साह है बस कुछ देर का वक्त है जब लोग बैरिकेडिंग के दोनों तरफ जुटना शुरू हो जाएंगे बड़ी संख्या में। अभी की अगर हम बातचीत करें तो सुरक्षा व्यवस्था आपको यहाँ पर दिखाई देगी। आप देख सकते हैं कि ये भी एक गेट है जो कि मुख्य जन्मभूमि स्थल तक जाता है, जहां पर निर्माण कार्य चल रहा है। तो तमाम जो तैयारियां आप फूलों से सजी हुई देख सकते हैं कि किस तरीके से साज सज्जा यहाँ पर की गई है। इस वक्त हमारे साथ वो लोग मौजूद हैं जिन्होंने अयोध्या को सजाने और संवारने में अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। उनसे बातचीत करेंगे कि किस तरीके से फ्लाईओवर के नीचे जो ये छोटा सा स्पेस होता है उसको भी इन्होंने एक खूबसूरत पार्क में बदल दिया और इतने कलाकृतियां इन्होंने यहाँ पर लगाई। सबसे पहले अपना नाम और परिचय बताएं।
सर, मैं यूपी स्टेट ब्रिज कॉर्पोरेशन से सीपी वर्मा असिस्टेंट इंजीनियर हूँ और यहाँ अयोध्या में जितने भी रेलवे ओवर ब्रिजेज हैं उसके नीचे हम लोग ब्यूटिफिकेशन काम कर रहे हैं।
हम्म हम्म
और ये आज हम लोग बहुत प्राउड फील कर रहे हैं कि हमारे देश के माननीय प्रधानमंत्री जी के आगमन पर हम लोग कुछ अच्छा प्रेजेंट कर पाए हैं।
हम्म हम्म
और इस ये बहुत अच्छा थीम है। और ये हमारे साथ एक जो पीछे शंख जो बना हुआ है ये मेटल से निर्मित है और इसको ये इन्होंने बनाया है और ये जापान से इन्होंने अपनी रिसर्च पूरी की थी और ये बोल नहीं पाते हैं और लेकिन इनका इनके पास कलाकृति का एक से एक वंडरफुल वो है। उसका ये है मूवेबल शंख है। ये शंख आप जब छुएंगे अभी इसमें मोटर से ही हमेशा रोटेट करेगा और ये चलेगा।
इनका नाम बता दीजिए एक बार।
इनका नाम जमालुद्दीन जमालुद्दीन जी हैं, ये दिल्ली से आए हुए हैं और ये इन्होंने काफ़ी कुछ अभी हम लोग
जमालुद्दीन। जमालुद्दीन है। और ये जो खूबसूरत पेंटिंग है जिसमें एक तरह से राम कथा को बताई जा रही है, वो किन्होंने बनाई?
ये हमारे पास दो तरह के, एक वर्ली पेंटिंग वाले, एक मधुबनी पेंटिंग वाले के लोग आए हैं, जिन लोगों ने एयरपोर्ट वगैरह पे भी अपना वो किया था। और ये आ, सारे ब्रिजेज के नीचे हम लोगों का है कि जो रामायण के सात कांड हैं उसको भी हम लोग अपने कलाकृति के माध्यम से।
इन कलाकृतियों के अलावा और कौन कौन सी ऐसी आर्ट हैं जो कि आप लोगों ने यहाँ पर लगवाने का काम किया है?
हम लोग ये सब पेड़ पौधे और ये रेलिंग वेलिंग और जितना भी जो कुछ है, इसके अलावा भी सब।
इसके अलावा जो है ग्रीनरी हम लोगों ने डेवलप किया है। लास्ट में सर आप देखेंगे कि हम लोगों ने कैफेटेरिया बनाया है।
हम्म
कैफेटेरिया जो लोग राम जन्मभूमि या यहाँ के महत्वपूर्ण दर्शन से करके लौटेंगे, वापस आएंगे तो यहाँ बैठ करके उनको सिटिंग एरिया काफ़ी है। और उसके पीछे हम लोगों ने उसको public utility services male and female plus urinal सारी फैसिलिटीज को प्रोवाइड कर रहे हैं।
hmm
और इसके दूसरी साइड में गाड़ियों की पार्किंग की व्यवस्था की जा रही है। और ये सारी चीज़ें हैं। मेन हम इसके नीचे लाइटिंग दे रहे हैं। अभी काफ़ी थीम है जो कि हम आ, सीमित समय में पूरा करेंगे।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, मैं देख रहा हूँ कि अभी ये फुट ओवर ब्रिज या फ्लाईओवर जो है उसका निर्माण ही चल रहा है, लेकिन आप लोगों ने जितनी खूबसूरती से इसको सजाने का काम किया है वो वाकई एक मॉडल है पूरे देश के लिए कि फ्लाईओवर के नीचे के स्पेस को भी इस तरीके से यूटिलाइज किया गया है यहाँ पर, और उसमें भी इस तरीके की खूबसूरती दी गई है कि लोग यहाँ पर आ सकते हैं, बैठ सकते हैं, घूम सकते हैं।
अभी अभी अंडर अंडर अंडर
एक तरह से इसको भी एक पर्यटक स्थल बना दिया गया। हम आगे भी आपको तस्वीरें दिखाएंगे कि किस तरह की कलाकृतियाँ यहाँ पर लगाई गई हैं। सबसे पहले आप देख सकते हैं कि ये हिरन जो बनाया गया है ये मेटल से बनाया गया है, मेटल से तैयार की गई ये एक कलाकृति है। लेकिन सिर्फ ये एकमात्र कलाकृति नहीं, हमने आपको शंख दिखाया, हमने आपको ये हिरन का स्ट्रक्चर दिखाया, उसके बाद दूसरी तरफ आप देख सकते हैं कितना खूबसूरत ये मोर यहाँ पर बनाया गया है। मोर की कलाकृति को आप देखिए कि ये मेटल से पूरा का पूरा तैयार किया गया है और इन्हीं कलाकारों ने किया है जो कि दिल्ली से आए हैं और देश के अन्य अन्य जगहों से आए हैं। तो हर तरह के कलाकारों को जगह दी गई। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि वन में बैठे हुए भगवान श्री राम की ये तस्वीर आप देख सकते हैं। ये फ्लाईओवर के पिलर पर इस तरीके की कलाकृति को उकेरा गया है कि जब भी लोग अयोध्या में आएंगे और अयोध्या के कोने कोने में उनको यहाँ की झलक दिखाई देगी। देखिए किस तरीके से इसको और डेवलप किया जाना है, आगे का पूरा प्लान जो है वो इन तस्वीरों में बताया गया है। यहाँ पर एक पार्किंग भी होगा, ये पार्क यानी कि इसमें एक ओपन जिम भी बनेगा। ओपन जिम के अलावा आप देख सकते हैं कि यहाँ पर लोगों के घूमने फिरने की जगह, बच्चों के लिए बैठने की जगह, इस तरह की कलाकृतियाँ, और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि खेलने कूदने के लिए, रिक्रिएशन के लिए भी यहाँ पर जगह दी गई है। रिक्रिएशन के अलावा श्री राम की एक प्रतिमा भी यहाँ पर इंस्टॉल होगी और उसके आगे का आप देख सकते हैं कि एक पार्क के रूप में इसको डेवलप किया जा रहा है। पार्क, पार्किंग और इस तरीके से यहाँ पर एक रिक्रिएशन के लिए जगह बनाने का पूरा का पूरा प्लान है। उसका एक छोटा सा मॉडल अभी यहाँ पर देखने को मिलता है। कैफेटेरिया आप देख सकते हैं कि एक कैफेटेरिया भी यहाँ पर डेवलप किया जाएगा और इस कैफेटेरिया में भी लोग आ सकेंगे। तो एक फ्लाईओवर के नीचे की जगह को ये बैठने के लिए यहाँ पे प्लेटफॉर्म्स बनाए गए हैं इस तरीके से कि यहाँ पर आकर लोग बैठ सकते हैं आराम से। और तमाम तस्वीरें जब आप ये देखते हैं तो एक मॉडल आपको दिखता है। आप देख सकते हैं कि कूड़े के निष्पादन के लिए कितनी क्रिएटिविटी के साथ यहाँ पर ये डस्टबिन बनाया है मेटल के साथ। जितने भी वेस्ट मटेरियल्स होते हैं उनका पूरा यूटिलाइजेशन किया गया है और स्वच्छ भारत का भी एक तरह से संदेश दिया गया है। तो आम तौर पर जो देश में अन्य शहरों में आप फ्लाईओवर्स देखते थे, उन फ्लाईओवर के नीचे आपने कभी ऐसी खूबसूरती या इस तरीके की क्रिएटिविटी नहीं देखी होगी। लेकिन अयोध्या के इस फ्लाईओवर के नीचे जो अभी तक पूरा बन के भी तैयार नहीं हुआ है, उसके अंदर आपको पूरी की पूरी क्रिएटिविटी देखने को मिलती है और अपने आप में एक कहानी बयां करती है। टीवी नाइन भारतवर्ष के लिए कपिल बेदी के साथ अयोध्या से मैं अभिजीत ठाकुर।